नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily Chhattisgarh current affair series में। आज हम 16 जून के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे Telegram पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में दे दी गई है। चलिए पिछले वीडियो में हमने जो भी पढ़ा था उसका एक क्विक रिवीजन हम कर लेते हैं। भूजल स्तर बढ़ाने गांव-गांव में हमर पानी अभियान कहाँ चलाया जा रहा है? इसका सही उत्तर है जांजगीर चांपा में। मुख्यमंत्री बाल उदय योजना के तहत राज्य में संचालित बाल देखरेख संस्थाओं के कितने बच्चों को लाभान्वित किया जाएगा? इसका सही उत्तर एक सौ आठ बच्चों को। छत्तीसगढ़ में तेंदूपत्ता संग्राहकों को कितने रुपए का प्रोत्साहन पारिश्रमिक वितरित किया जाएगा? इसका सही उत्तर है चार सौ चौबीस करोड़ ग्यारह लाख रुपए। जल जीवन मिशन के तहत कौन सा हर घर जल प्रमाणीकरण ग्राम बना है? इसका सही उत्तर है अवरकला। छत्तीसगढ़ में मेधावी छात्र छात्रा शिक्षा प्रोत्साहन योजना के तहत श्रमिक के बच्चों को प्रोत्साहन राशि के रूप में कितने रुपए की राशि प्रदान की जाती है? इसका सही उत्तर है एक लाख रुपए। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने धान उत्पादक किसानों की सुविधा के लिए सेवा सहकारी समितियों की संख्या बढ़ाकर कितनी कर दी है? इसका सही उत्तर है दो हजार अंठावन। छत्तीसगढ़ के प्रयास आवासीय विद्यालय के कितने बच्चों ने नीट परीक्षा में क्वालिफाई किया है? इसका सही उत्तर है दो सौ दस बच्चों ने। फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप का टाइटल किस टीम ने जीता है? इसका सही उत्तर है उरुग्वे। किस राज्य सरकार ने राज्य के पद्म अवार्ड विजेताओं के लिए मासिक पेंशन की घोषणा की है? इसका सही उत्तर है हरियाणा। सभी आईसीसी खिताब जीतने वाली दुनिया की पहली टीम कौन बनी है? इसका सही उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। पिछले वीडियो का क्विज क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ में उद्यानिकी फसलों की खेती पर किसानों को इस वर्ष से कितना प्रतिशत ब्याज पर ऋण दिया जाएगा? इसका सही उत्तर है शून्य प्रतिशत। चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। ग्रामीण क्षेत्र में स्थापित छत्तीसगढ़ के पहले मिलेट कैफे का शुभारंभ कहाँ किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी जगदलपुर में। ग्रामीण क्षेत्र में स्थापित छत्तीसगढ़ के पहले मिलेट कैफे का शुभारंभ जगदलपुर के कोड़ेनार में किया गया है और इस मिलेट्स कैफे का नाम बस्तरिया मिलेट्स कैफे रखा गया है। और छत्तीसगढ़ का पहला मिलेट्स कैफे कहाँ बना था? वो था रायगढ़ में। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ग्रामीण क्षेत्र का पहला मिलेट कैफे जगदलपुर के कोड़ेनार में और छत्तीसगढ़ का पहला मिलेट्स कैफे रायगढ़ में। ठीक है, अगला प्रश्न है, नाचा ने प्रथम ग्लोबल छत्तीसगढ़ रत्न अवार्ड किस साहित्यकार को प्रदान किया है? इसका सही उत्तर है option B doctor Sudhir Sharma को। तो नाचा का फुल फॉर्म क्या होता है? North America Chhattisgarh association. नाचा ने जो है ना प्रथम ग्लोबल छत्तीसगढ़ रत्न अवार्ड डॉक्टर सुधीर शर्मा को दिया है। अमेरिका सहित दुनिया के अनेक देशों में संचालित छत्तीसगढ़ के एनआरआई की संस्था नाचा ने प्रथम ग्लोबल छत्तीसगढ़ रत्न अवार्ड Raipur के साहित्यकार डॉक्टर सुधीर शर्मा को प्रदान किया है। अमेरिका में स्थापित नॉर्थ अमेरिका छत्तीसगढ़ एसोसिएशन नाचा ने जो है ना अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ना छत्तीस कोश ऐप को बनाया है और छत्तीस कोश ऐप क्या करेगा? अंग्रेजी से छत्तीसगढ़ी भाषा में ट्रांसलेट करेगा। अगला प्रश्न है, तेलंगाना से आए कितने किसानों ने मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल से मुलाकात की है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पाँच सौ किसानों ने।
छत्तीसगढ का विकास मॉडल देखने आए तेलंगाना के किसानों ने छत्तीसगढ में संचालित किसान हितैषी नीतियों और योजनाओं को सराहा है। तेलंगाना के विभिन्न जिलों से आए 500 किसानों ने राजनांदगांव और Durg जिले में छत्तीसगढ सरकार द्वारा संचालित की जा रही किसान हितैषी योजनाओं का अवलोकन करने के बाद मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल से अनुभव साझा किए हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ से किसने राष्ट्रीय शालेय शतरंज स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जेस केशरवानी ने। खरसिया रायगढ़ की शतरंज खिलाड़ी जेस केशरवानी ने नई दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में आयोजित राष्ट्रीय शालेय शतरंज स्पर्धा में छत्तीसगढ टीम की बालिका वर्ग में शानदार प्रदर्शन करते हुए स्वर्ण पदक जीतकर छत्तीसगढ का नाम रोशन किया है। यह प्रतियोगिता जो है ना छह चक्रों में हुई है, जिसमें 26 राज्यों के खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था और जेस ने जो है ना पांच अंक अर्जित कर चौथे बोर्ड पर गोल्ड मेडल जीता है। अगला प्रश्न है, श्री भूपेश बघेल ने भारत सरकार विमानन मंत्री श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को पत्र लिखकर उनसे छत्तीसगढ के किस जिले को उड़ान फाइव योजना में जोड़ने हेतु शीघ्र कार्रवाई करने का अनुरोध किया है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी Bilaspur को। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने नागर विमानन मंत्री भारत सरकार से ज्योतिरादित्य सिंधिया को पत्र लिखकर उनसे छत्तीसगढ के Bilaspur नगर को उड़ान पांच योजना में जोड़ने हेतु शीघ्र कार्यवाही करने का अनुरोध किया है, ताकि अंचल के लोगों को देश के अन्य भागों में ना आने जाने की सुविधा मिले और क्षेत्र के आर्थिक विकास में सहायता मिल सके। चलिए दोस्तों, अब हम कुछ इंपॉर्टेंट national international current affairs के बारे में चर्चा करेंगे जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगला प्रश्न है, फ्रेंच ओपन पुरुष एकल का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नोवाक जोकोविच ने। नोवाक जोकोविच ने जो है ना फ्रेंच ओपन 2023 का एकल खिताब अपने नाम कर लिया है और यह जो उनका था ना तेईसवां ग्रैंड स्लैम टाइटल था। वहीं फ्रेंच ओपन महिला वर्ग में ना ईगा स्टोवेक ने अपना तीसरा फ्रेंच ओपन खिताब जीता है और उन्होंने फाइनल में कैरोलिना मुचोवा को मात दी है। अगला प्रश्न है, महिला जूनियर हॉकी एशिया कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन है भारत ने जीता है। भारतीय महिला जूनियर हॉकी टीम ने ना जापान के काकामिगहारा में दक्षिण कोरिया को हराकर अपना पहला महिला जूनियर एशिया कप का खिताब जीता है। अगला प्रश्न है, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन है अमित अग्रवाल को। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई के सीईओ के रूप में अमित अग्रवाल को नियुक्त किया गया है। वहीं national टेस्टिंग एजेंसी एनटीए के महानिदेशक के रूप में सुबोध कुमार सिंह की नियुक्ति की गई है।
दोस्तों आज के लिए आपका प्रश्न है, छत्तीसगढ में मोतियाबिंद के ऑपरेशन में बलौदाबाजार भाटापारा जिले का प्रदेश स्तर पर कौन सा स्थान है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसका सही उत्तर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों उत्तर गलत हो या सही, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.